तो कहानी की शुरुआत होती है एक लड़की से, जिसका नाम निशिनो है, और ये लड़की स्कूल में एक अलग ही क्रेज उठाती है। सारे लोग इससे स्कूल में बात करने के पीछे पड़े रहते हैं। लेकिन फिर कहानी में एंट्री होती है अपने मेन कैरेक्टर कागिनो की, और ये हरामी अलग लेवल पर है अपने सख्त लौंडे में। जिस लौंडे से बात करने के लिए पूरा स्कूल मरता है, ये साला उसको भाव भी नहीं देता है। भाव छोड़ो, इस साले को नाम भी याद नहीं है। निशिनो को निशुमुरा बोलता है ये कुत्ता इंसान। और निशिनो की इसी बात से किलसती है कि पूरा स्कूल इससे बात करने के पीछे पड़ा रहता है, लेकिन कागिनो कागिनो को नाम तक याद नहीं है इसका। मैं बता रहा हूँ ना, ये कुत्ता बहुत गलत फ़िल्म है। तुम इसी बात से समझ जाओ इस बंदे का किस लेवल का सिस्टम है। लौंडा क्लास में बैठे बैठे बीस हजार फोर ग्रिप प्रेस कर दिया और ऊपर से इसने हाथ में वेट पहन रखा है। अब हमें निशिनो की बैक स्टोरी दिखाई जाती है, जहां पर हमें पता चलता है कि बचपन में एक स्कैंडल ने निशिनो को किडनैप कर लिया था और जब निशिनो को रेस्क्यू किया गया तब से अभी तक ये लोगों से बहुत डरती है। लेकिन निशिनो इस डर को हमेशा अपने अंदर छुपा के रखती है। समझ रहा है ना विनोद, मतलब फट पूरी क्यों ना जाए, लेकिन टोरा बरकरार रहना चाहिए। अब सीन कागनो पर शिफ्ट होता है, जहां पर कागनो न्यूक्लियर वेपन्स के बारे में पढ़ रहा होता है, जहां पर एक लाइन आती है जिस लाइन में लिखा होता है कि न्यूक्लियर वेपन ह्यूमन बीइंग के पावर्स की लास्ट लिमिट है। सीन फिर से निशिनो पर शिफ्ट होता है, जहां पर निशिनो जब अपने घर जा रही होती है तो फिर से लौंडिया किडनैप हो जाती है, वो पैसों के लिए। लेकिन इस बार अपना मेन कैरेक्टर कागिनो किडनैपर्स का पीछा करता है और मैंने बोला ना ये हरामी बहुत गलत फिल्म है। लौंडा अपने हाथों से वेट निकालता है और निशिनो को बचाने के लिए अपने हथियार उठा लेता है। और वहीं दूसरी तरफ ये मादर मतलब किडनैपर निशिनो का रेप करने की कोशिश करता है, लेकिन वहां पर आ जाता है कागिनो और कागिनो अपने हथियार क्रोबार से जो रेल बनाता है किडनैपर का, भाई मत्था फोड़ देता है उन लोगों का। और निशिनो को फ्री करवाकर कागिनो वहां से जाकर एक जगह बैठकर सोचता है, अगर मैं इन मच्छरों से नहीं लड़ पा रहा हूँ तो मैं कभी भी एक इमेंस इन शैडो नहीं बन पाऊंगा। इसका ये मतलब है वो लौंडे जो अंधेरे में रहकर काम करते हैं लेकिन औकात दुनिया जो उतने का रखते हैं। अगले दिन फिर से वही लूप शुरू होता है जहां पर निशिनो को सब गुड मॉर्निंग बोलते हैं, लेकिन इस बार कागिनो निशिनो का नाम सही प्रोनाउंस करता है और ये देखकर निशिनो का क्रश आ जाता है कागिनो पर। जो भी बोलो, चोरी फंसाने के लिए तरीका है तो बवाल। अगले दिन न्यूज़ में एक खबर आती है कि एक ट्रक एक्सीडेंट में कागुनो की मौत हो गई। अब हमें कागुनो की स्टोरी दिखाई जाती है, जहां पर हमें पता चलता है कि कागुनो बचपन से ही एक हीरो बनना चाहता था और हीरो बनने का पागलपन कागुनो पर इस कदर सवार था कि कागुनो हीरो बनने के लिए बहुत इंटेंस ट्रेनिंग बचपन से ही करता था। लेकिन कागुनो को कहीं ना कहीं ह्यूमन बॉडी की लिमिटेशन पता चल गई थी। उसे ये समझ में आ गया था कि बहुत ट्रेनिंग करने के बाद अगर वो कोई ऐसे सोल्जर को मार पाता है जो फुली आर्म्ड हो, तब पर भी उसकी बॉडी न्यूक्लियर अटैक से सर्वाइव नहीं कर पाएगी और यही ह्यूमन बॉडी की लिमिटेशन है।
और यही चीज़ कागनो को पसंद नहीं थी। उसको बियॉन्ड द लिमिट ताकतवर बनना था, जिसकी कोई कमजोरी ना हो। इसी ताकत को पाने की चाह में कागनो इतना पागल हो जाता है कि वो ट्रक के आगे आकर मर जाता है और रीइंकार्नेट हो जाता है एक ऐसी दुनिया में जहां पर मैजिक एग्जिस्ट करता है। और यही चीज़ तो कागेनो को चाहिए थी। कागनो इस दुनिया में सबके सामने अपने आप को वीक प्रिटेंड करता है, लेकिन मास्क के पीछे अंधेरे में साला दानव बन जाता है। मतलब बुरे लोगों की गांड फाड़ आई I mean mean, जान से मार देता है। जब कागनो बुरे लोगों को मार देता है तब कागनो को एक क्रिएचर मिलता है और ये हरामी इस क्रिएचर को अपना मैजिक परफॉर्म करने के लिए ले जाता है। एक महीने तक इस क्रिएचर में मैजिक परफॉर्म करने के बाद एक रोज ये क्रिएचर एक लड़की में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। और यह हरामी कितना कुत्ता है, तुम इस बात से समझ जाओ, इस लड़की को ये अपना इंट्रोडक्शन देता है कि ये ये है जिसने उस श्राप को तोड़ा जिसकी वजह से ये लड़की मॉन्स्टर बन गई थी। यह हरामी क्रिएचर को बस अपना मैजिक प्रैक्टिस करने के लिए लेकर आया था और इधर देखो कैसी लंबी बौकाल दे रहा है, कर्स तोड़ा था उसका। इसके बाद कागेनो ऐसा तो यूनिक कहानी बनाकर सुनाता है इस लड़की को। कागनो बताता उस लड़की को कि तुमने कहानी सुनी है तीन हीरो की जिन्होंने डीमन डायबुला को हराया था और दुनिया को बचाया था। असल में ये कहानी सच है, लेकिन जब डीमन हारा तो उसने तुम्हें श्राप दिया और तुम इस क्रिएचर में बदल गई। लेकिन लोग सोचते थे कि डीमन ने तुम्हें पोजेस कर रखा था। ये कहानी इस हरामी ने इस लड़की को इतने प्यार से बताई ना, ये लड़की इसके बाद भी यकीन कर बैठी। सोच रहे हो किस लेवल का कमीना है ये। इसके बाद कागेनो अपना ग्रैंड इंट्रोडक्शन देता है जहां पर बताता है कि उसका मिशन है कि अंधेरे में रहकर ईवल लोगों को खत्म करना। मेरा नाम शैडो है, क्या तुम मेरा साथ इस मिशन में दोगी? अब इस कुत्ते की बात कैसे टाल सकती थी, तो ये हाँ बोल देती है। और कागनो अपने ग्रुप का नाम शैडो गार्डन रखता है और लड़की का नाम अल्फा रखता है। वैसे अब से मैं कागनो को शैडो ही बोला करूंगा, ये नाम पता नहीं मेरे को बहुत सेक्सी लगता है भाई, पता नहीं क्यों। तीन साल बाद शैडो तेरह साल का हो जाता है और ये अपनी लो लाइफ जिंदगी जीता है जहां पर शैडो एक कमजोर है। शैडो आज मैच कर रहा है अपनी बहन से। शैडो की बहन को भी लगता है शैडो एक कमजोर है। जो भी बोलो ये कुत्ता चूतिया बनाने में एक नंबर है। तो मैच शुरू होता है और शैडो की बहन शैडो पर हमला करके शैडो को दूर फेंक देती है और सोचती है कितना कमजोर है रे शैडो। अरे बेटी शैडो फाड़ देगा अगर अपनी औकात पे आ गया तो। अगले सीन में कुछ लौंडे गायब कर देते हैं शैडो की बहन को और भयंकर बात यह है कि जिन लोगों ने गायब किया था शैडो की बहन को वो लोग डायबुला के मेंबर्स थे। अरे वही डायबुला जिसकी कहानी शैडो ने अल्फा को सुनाई थी। ये साले एग्जिस्ट कैसे करने लगे बे? अब क्या था, अपनी बहन को बचाने के लिए शैडो ने शैडो गार्डन की पूरी टीम को बुलाया। शैडो गार्डन की टीम को इन तीन सालों में अल्फा ने बहुत बड़ा कर दिया था। तो शैडो गार्डन को लेकर शैडो दुश्मन की छाती पर पांव रखने चल देता है। जिसने शैडो की बहन को किडनैप किया था वो शैडो की बहन से सबकी बुराई करता है, उसकी मम्मी पापा सबकी।
शैडो की बहन किडनैपर के बातों में हाँ में हाँ मिला रही होती है कि अरे वो वो टकलवा बहुत बहुत हरामी है भाई, मार देना चाहिए उसको। लेकिन जब किडनैपर शैडो की बहन से शैडो को मारने की बात करता है तो शैडो की बहन गर्मा जाती है और सीधा चढ़ जाती है किडनैपर को मारने। लेकिन किडनैपर एक मुक्के में ठंडा कर देता है शैडो की बहन का गुस्सा। इस सीन से इतना तो पता चलता है ना कि शैडो की बहन शैडो से बहुत मोहब्बत करती है। बट बट बोलो मत, डाबुला के लोगों ने किसकी बहन गायब की है? शैडो मौत डाल देगा इन लोगों पर। तो अपनी शैडो गार्डन पूरी चढ़ जाती है किडनैपर को मारने और शैडो गार्डन लगभग मार ही देती है किडनैपर को। लेकिन इसके बाद किडनैपर एक कोई तो गोली खाता है जिसके बाद किडनैपर में ताकत आ जाती है और तलवार मारकर वहां से भाग जाता है। लेकिन जिस रास्ते से किडनैपर भाग रहा था उस रास्ते पर उसको शैडो मिल जाता है। अरे ये मत सोचना शैडो ने प्रेडिक्ट कर लिया था, ये भोसड़ी वाला रास्ता भूल गया था इसलिए इधर डोल रहा है और बस लकली शैडो किडनैपर से मिल गया। तो शैडो को देखकर किडनैपर शैडो पर हमला कर देता है और शैडो किडनैपर की माँ I mean injured कर देता है। अपनी हार को सामने देखकर किडनैपर अपनी बेटी को याद करता है और वो जो गोली खाकर भागा था ना अल्फा के पास ही ये, इस टाइम इस ईसी में जितनी भी गोली रहती है पूरी खा लेता है और अपने अंदर का अलग ही शैतान बाहर निकाल देता है। इसकी ताकत बड़ी डेंजर हो जाती है इसके बाद। लेकिन कोई भी ताकत शैडो को थोड़ी पेल सकती है। एट the end shadow मौत डाल देता है किडनैपर पर और किडनैपर के पास से जो उसका लॉकेट रहता है जिसमें उसकी बेटी की तस्वीर रहती है उसको लेकर शैडो वहां से चला जाता है। अगले सीन में शैडो की बहन वापस घर भी आ जाती है और अगले दिन स्कूल भी चली जाती है। शाम को शैडो अपनी टीम शैडो गार्डन के साथ खड़ा होता है, जहां पर अल्फा बोलती है शैडो से कि अब हमें तुम्हें छोड़कर जाना होगा और अपना अलग से काम करना होगा, वरना हमारी वजह से सबको ये पता चल जाएगा कि तुम ही शैडो। ये बोलकर शैडो गार्डन शैडो से अलग हो जाती है। अब सीन दो साल बाद शिफ्ट होता है, जहां पर शैडो उसी स्कूल में एडमिशन लेता है जिस स्कूल में उसकी बहन पढ़ती थी, the Midgar academy for dark knights. तो आज होता है शैडो का पहला दिन, जहां पर शैडो देखता है एक लड़का प्रिंसेस एलेक्सिया को प्रपोज कर रहा होता है। हाँ लॉन्डो, ये लड़की सही में प्रिंसेस है, जिस किंगडम में ये स्कूल है ना उस किंगडम की प्रिंसेस है ये लड़की। लेकिन एलेक्सिया रिजेक्ट मार देती है उस लड़के के ऑफर को। देखो शैडो ना एक साइड कैरेक्टर बने रहना चाहता है, इसलिए शाम को एलेक्सिया से रिजेक्ट खाने के लिए शैडो एलेक्सिया को प्रपोज करता है। लेकिन बीसीए एलेक्सिया एक्सेप्ट कर लेती है शैडो के प्रपोजल को। What the fuck? ये देखकर शैडो की फट जाती है कि आखिर एलेक्सिया ने एक्सेप्ट क्यों किया उसका प्रपोजल। अगले दिन ये बात भयंकर फैल जाती है कि शैडो ने एलेक्सिया को फंसा लिया। और जब शैडो लंच कर रहा होता है तो इस बात को आग देने के लिए एलेक्सा खुद आ जाती है शैडो के पास और शैडो के साथ लंच करने लगती है। लंच के बाद एलेक्सिया और शैडो दोनों ही तलवार चलाने की प्रैक्टिस करते हैं और इन दोनों का गेम नोटिस कर रहे होते हैं दूर से उनके टीचर जेनोन। अब हमें पूरा खेला पता चलता है कि आखिर एलेक्सा ने शैडो को क्यों हाँ बोला, क्योंकि एलेक्सिया की शादी की बात जेनोन से चल रही थी। हाँ रे वही टीचर जो अभी तलवार चलाना सिखा रहा था। जेनोन से शादी करना एलेक्सिया नहीं चाहती थी, इसीलिए एलेक्सिया ने शैडो का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया था, क्योंकि शैडो सबके सामने कमजोर बंदा बन के रह रहा है ना। तो एलेक्सिया ने सोचा ना जब ये जेनो का काल उसके ऊपर से हट जाएगा तो वो शैडो को भी हटा देगी, क्योंकि शैडो तो सबके सामने एक कमजोर बंदा है ना। इसीलिए एलेक्सिया ने शैडो को हाँ बोल दिया था। खेला देख रहे हो लौंडिया का, और मुझे कुछ लोग बोलते हैं कि लौंडियों को खेलना नहीं आता है। अरे लड़का तुम्हारे ज़िंदगी से खेल जाए, खेला कौन सी बड़ी बात है। इसके बाद एलेक्सिया शैडो को पैसे देती है कि शैडो उसके साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू रखे। और ये साला इतना नीच हो जाता है पैसों के लिए, एलेक्सिया का कुत्ता भी बनने को तैयार रहता है उसके लिए। मैं तो मज़ाक मज़ाक में इसे कुत्ता बोलता था, ये तो साला हरकतें भी वैसे करना शुरू कर दिया है। और इसके बाद इनका रिलेशनशिप कंटिन्यू रहता है दुनिया के सामने। और इसी तरह एक रोज बातों ही बातों में एलेक्सिया ने शैडो से रिलेशनशिप तोड़ दिया और वहाँ से चली गई। अरे बड़ी नवाब औरत है ये तो। पर जब अगले दिन शैडो स्कूल आता है तो शैडो को अरेस्ट कर लिया जाता है क्योंकि एलेक्सिया कल रात से घर नहीं लौटी और आखिरी टाइम एलेक्सिया को शैडो के साथ ही देखा गया था। और इसी के साथ ये एपिसोड ख़त्म होता है। I hope तुम्हें ये एपिसोड पसंद आया हो। नेक्स्ट एपिसोड के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में तुम्हें लाइक मिल जाएगा, उसे पूरा करो तो नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो जाएगी। तब तक के लिए बाय बाय, thank you और सायोनारा।